हलो स्टूडेंट्स, तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करे हैं, इस पाटशाला में निउ सेशन स्टार्ट हो चुका है, आप सभी ने नाइंत पास आउट करके आप टेंथ में आ चुके हैं, तो आप टेंथ में हम पढ़ने क्या-क्या वाले हैं, खास्तोर से हिंदी म कितनी books हैं, क्या-क्या syllabus हैं, ये सारी चीजे जानना जरूरी होता है, इससे पहले कि हम अपनी study start करें, तो हिंदी में आप मोटा-मोटा ऐसे समझो कि आपके पास दो books हैं, पहला तो आप एक जो basic चीज समझना है, वो ये है कि class 10th में आपको हिंदी के दो course चलते हैं, जैसे class 9 में था, course A था, course B था, आपके पास जो भी course रहा होगा, वही continue आपका 10th में भी रहेगा, अगर आपने course A पढ़ा है, तो 10th में भी आपका course B पढ़ा है, तो 9, 10th में भी आपका course B रहेगा, तो अब ही आज जो हम लेकर आए हैं, वो class 10th में हिंदी course A का हम syllabus overview लेकर आएं, कि आखिर हम पढ़ने क्या वाले हैं, तो अब course B वाले बच्चे बिल्कुल भी परिशान नहीं हूँ, कि मैं, आप हमारी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, हाँ, हमने ये मानते हैं कि last session में जो हमने है, फटा-फट जितना भी exam oriented था, हमने सारा syllabus खत्म करवाया, लेकिन class 10th course B का नहीं करा पाई, कोई बात नहीं, लेकिन हमने grammar और writing portion आपका पूरा complete कराया था, even sample paper भी आपके कराये थे, इस session में हम ये कोशिश करेंगे कि course A और B दोनों को cover up करें, तो चले वापस आज आते हैं, यहाँ पर आज के वीडियो पर जैसे मैंने बोला कि class 10th Hindi course A को हम सबसे प उक्सती हुई है, पहरी book हमारी शतष भाग दो है और दूसरी book है कृतिका भाग दो, जैसा कि आपका 9th में था शतष भाग एक, कृतिका भाग एक, वैसे यहाँ पर शतष भाग दो और कृतिका भाग दो, सिर्फ पार्ट बदल गए हैं, अंदर का content भी बदला है, आपकी 9 9 में शुरू हो रही थी book गद्यखंड से, यहाँ पर शुरू हो रही है काविखंड से, ठीक है, तो यहाँ पर जो आपको सबसे पहले जो चीज ध्यान देनी हैं, वो देखिएगा, कि आपकी शतष भाग भी आपकी दो खंडों में वबक्त है, काविखंड और इसमें आपके जितने भी पद हैं, दोहें हैं, कविताएं हैं, सवईयें हैं, चौपाईयां हैं, यह सब ही कुछ आने वाला है, अब इसमें हम क्या-क्या चीज़े आगे आ रही हैं वो देखते हैं, तो सबसे पहले हम काविखंड देखेंगे, काविखंड में आप देख जो यह आपके 6 चैप्टर हैं, कितने? 6 चैप्टर आपके काविखंड में हैं, और 6 आपके गदेखंड में हैं, अब इनके अंदर है क्या? तो सबसे पहला चैप्टर जो आ रहा है, वो है सूरदास जी के पद, सूरदास जी के आपके 4 पद लिए गएं, कितने? पहला पद है उधव तुम तो हो अतिबड़ी भागी दूसरा है मन की मन ही मांज रही तीसरा है हमरे हरी हारिल की लकड़ी और चौता है हरी है राजनीती पढ़ी आए तो ये जो हम सूरदास जी के पद यहां पर पढ़ने वाले हैं ये इनके भ्रमर गीत से लिए गए अब थ उनके चले जाने के बाद उन्हों ये वादा कर गये थे कि हम कातिक मास तक वापस आ जाएंगे लेकिन अब शिरी कृष्ण जो चले गए फिर वो वापस नहीं आए उन्होंने अपने मित्र उधव को भेजा कि जाओ अब गोपिया उनको पता था कि इस समय वो विरहा अगन जल रही है वो शान्त होगी तो जब उधव आए और वो योग का संदेश इन्होंने गोपियों को दिया तो जब ये गोपियों को संदेश दे रहे थे उसी समय वहाँ पर एक भवरा आ जाता है भवरा जानते हैं ना भवरा आ जाता है अब उस भवरे को दिखाएंगे उस स अब वो क्या खर आप सभी चांदे हैं राम च्रितमानस। अब आज आतcketे हैं दूसरा आध्या है तुलसिदास जी द्वारा कृत आप सभी चांदे हैं को न। जानते हैं ना जानते ही कि नहीं जानते हैं किस ने लिखी रामचरित मानस तुलसीदास ने लिखी कि तुलसीदास ने रामायण लिखी क्या लिखी इस बात को लेकर बहुत जादा कंफ्यूजन है मैं आपको बता दू यहां पर रामचरित मानस तुलसीदास ने लिखी है और रामायर जो है वो इनके द्वारा कृत्ते नहीं है बहुत ध्यान से देखिएगा क्यों देखे यहां रामचरित मानस में रामजी के चरुत्र का वर्णन है तो वही यहां पर लिया गया है तो यहां पर रामचरित मानस के कुछ जो हैं चौपाईयां और दोहे लिए गए हैं राम लक्षमन परसुराम संबाद अब ये संबाद कहां का है जब राम जी और लक्षमन जी जो है पहुंसते हैं कहां पर जान की यानि की सीता जी के स्वयंबर में पहुंसते हैं और वहां पर उनसे शिव जी का धनुष तूट जादो वह बहुत क्रोधित होकर सभा में उपस्थित हो जाते हैं अब उपस्थित होने के साथ वह बहुत ही जादा गुस्से में हैं कि जिसने ये धनुष तोड़ा है मेरे आराध्य का मैं उसका वद कर दूँगा वो शहस्त्र बाहु के समान अब इनी के बीच जो है लोगों ने अभी तक जो विधा पढ़ी है वो है आत्म कथा लेकिन आत्म कथे नहीं पढ़ी होगी बात ये है कि जैशंकर प्रशाद से उनके बहुत सारे मित्रों ने बोला कि भाई आप भी बहुत मशूर कवी हैं आप भी अपनी आत्म कथा लिखिए लेकिन जैशंकर प पढ़ेंगे आत्म कत्थे के अंतरकत यानि कि वो नहीं लिखना चाहते हैं उसके रीजन क्या हैं वो सभी कुछ है फिर चौता है सूरेकां त्रिपाठी निराला द्वारा दो कविताएं हमारे चौत्थे पाठ में हैं वो हैं उत्साहा और अट नहीं रही उत्साहा एक जो है शोशन को खतम करने के लिए क्रांती का भी आववाहन है तो बादलो को क्रांती के सुरूप के रूप में सुरकां त्रिपाठी निराला जी ने इस उत्साहा कविता में प्रस्तुत किया है दूसरी कविता है अट नहीं रही ये फागुन मास की सुंदर्ता का वर्णन किया कि फागुन मास में जिस तरीके से प्रकती चारु तरफ सुंदर हो जाती है फूलों से सुगंद से नैने पत्तों से भर जाती है पशू पक्षी मनुष्य सभी ही बहुत ही जादा उत्साहित हो जाते हैं देखकर उनको उसी का वर्णन हम यहां पर देखनी वाले हैं फिर प हमेशा वो घर से बाहर रहते प्रवासी की जिते थे तो जब उनका पुत्र पैदा हुआ तो वो अपने घर पर नहीं थे और जब वापस आये तब तक वो बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया था तिन चार महीने का हो गया था तो वो धीरे धीरे जैसे पहचानने वाली जो क करसी को देखकर वो इतना जादा सम्मोहित होते हैं और उसकी किस-किस तरीके से तुलना करते हैं सारी चीजें उन्होंने बड़े वखोवे ढंग से इस कविता में प्रस्तुत करी इसलिए इस कविता का नाम है यह दंतुरित मुस्कान चोटे-चोटे दातों वाली जो मुस पैदा किया जाता है इसको कितनी मेहनत लगती है प्रकती का भी सहयोग रहता है मनश्य का भी सहयोग रहता है इसी पर एक छोटी सी कविता है कहने को वो कविता छोटी है लेकिन उसकी गंभीरता बहुत जादा है यहाँ पर इस कविता के माध्यम से हम जानेंगे कि फसल है क पूरी कविता में हम देखेंगे कि एक गायक के माध्यम से बताया जा रहा है कि एक संगत कार उसको कितना जादा सपोर्ट करता है लेकिन आप किसी भी फिल्ड में चले जाओ हर एक विक्ति को सपोर्ट करने वाला कोई ना कोई रहता ही है आप चाहे अब हम लोग अगर मुवीज देखते हैं तो भाई कहें अमताब बच्चन है शारुक खाने सलमान खाने तो क्या वो अकेले ही ही हीरो बन गए क्या उनको पीछे सपोर्ट करने वाला कोई नहीं था वो क्या कहते हैं जितना क्रिव होता है वो ड्रेस डिजाइनर डांसिंग मांस्टर और जो क्या कहते हैं ये सारे जो होते हैं ये इनको कही न कहीं फेमस करने में बहुत मदद करते हैं करते हैं कि नहीं करते हैं तो इनहीं को बोला जाता है संगतकार तो इन संगतकार के महत्व को हम इस कविता के अंदर समझेंगे चले ये तो हो गया काविखंड अब हम आ जाते हैं गद्य खंड में गद्य खंड में भी हमारे पास कितने छे हमारे काविखंड में हैं और छे गद्यखंड में हैं अब इसमें हम क्या देख रहे हैं देखिए सबसे पहला गद्यखंड का पहला और पुस्तक का सात्मा अध्याय है स्वंप्रकास जी द्वारा लिखत एक कहानी है नेता जी का चश्मा नेता जी का चश्मा एक ऐसी कहानी है जहां पर एक कस्मे में म आप कभी उनको इमाजन करने की कोशिश करो आग बंद के रहे हम उनको कभी उनके बिना चश्मे के उनको इमाजन नहीं कर सकते हैं तो यहां पर एक ऐसी मूर्तिस थापित की गई जिसमें नेता जी का चश्मा था ही नहीं अब इस कमी को देखने वाला एक विक्ति था और वो उसके बाद नेक्स राता है राम रक्षबेनी पूरी द्वारा लिखित है बाल गोबिन भगत यहां पर हम एक ऐसे विक्तत के बारे में जानेंगे जो हैं बाल गोबिन भगत जो कहने को एक ग्रहस्त विक्ति हैं उनका एक घर परिवार है उनके एक पुत्र है उनके एक एक रुटीन होता है नित्त सुभा उठना जाहे जैसा भी मौसम हो सुभा उठना अस्नान ध्यान करना उसके बाद जो उसके नित्त कर्म हैं उन्हें करना और पूरे दिन साधरा में डूबे रहना इसी तरीके का बाल गोविन भगत का भी एक विक्तित जो है हम इस पूरे चै लिखेंगे भी इस चैप्टर से ध्यान रखेगा फिर है चैप्टर नबर नाइन यश्पाल जी द्वारा लिखित है लखनवी अंदास बड़ा ही मज़दार चैप्टर है आपने खीरा खाने का अंदास कभी आस तक ऐसा देखा ही नहीं होगा जो हम इस पार्ट में पढ़ने वाले हैं ठीक है तो किस तरीके से पतनशील सामंती सामराज्य का एक नया रूप हमारे सामने निकल के आएगा एक लखनवी नबाब के रूप में इस चैप्टर में हम देखेंगे जैसा कि मैंने बताया वो एक जरिया रहेगा खीरा जो हम सभी खाते हैं खीरा ककड़ी आप चैप्टर नमबर है टेन हमारी मनु भंडारी द्वारा लिखे थे एक कहानी यह भी यहां पर हम देखेंगे हमारी जो लेखिका है मनु भंडारी उन्हों का संसमर्न है यह कौन सी विधा में लिखा गया है यह एक संसमर्न है संसमर्न क्या होता है जहां पर हमारे जो लेखक क्या लेखिका होते हैं, उनके जीवन में कुछ चीजे घटित हो चुकी होती हैं, उन्हीं यादों को वो यहां पर हमारे सामने प्रसुत करते हैं, अब आप बोलोगे कि आत्म कथा में भी तो वही होता है, आत्म कथा हमेशा क्या होती है, सीक्वेंस से पूरी चीजें, जन्म में चले जाते हैं, तो ऐसी कुछ चीजें उठा कर, यानि कि जीवन का सिर्फ एक अंश हम सामने रखते हैं, तो यहां पर मनुभंडारी के जो यंग लाइफ की जो उनकी कहानी है, वो बताएंगे किस तरीके से, उन्होंने सोतंतरता आंदोलन में भाग लिया, उसी की कहान नमबर है 11, जिसमें है यतिन मिश्र, द्वारा लिखेत है, नौबत खाने में इबादत, इस चैप्टर में हम देखेंगे, मसहूर शहनाई वादक, उस्ताद बिस्मिल्ला अली खां के बारे में, उनके जन्म से लेकर, मृत्यु तक की उनकी पूरी कहानी, बहुत ही शॉट में हम जानने की कोशिश करेंगे, फिर है आपका चैप्टर नमबर 12, भंदत आनंद कॉसलायन द्वारा लेखेत संस्कृति, ये एक ऐसा मुद्दा हम यहां समझेंगे, जिसको हम इस्तमाल तो बहुत करते हैं, मगर उनके अर्थों से परचत नहीं है, संस्कृति और हम सुनते तो बहुत जादा हैं, लेकिन एक्च्वल ये होते क्या हैं, क्या ये आपस में जुड़े हैं, क्या ये अलग-अलग हैं, ये सभी कुछ हम समझने वाले हैं, पात संख्या 12 में, जो है हमारा संस्कृतियत है, तो ये हमारी रही पहली बुक, श्रतज भाग दो, अ और इन चैप्टिल से आने वाले जो आपके एक्जाम में कोशन्स होते हैं, वो भी आपसे बड़े-बड़े, यानि कि लॉंग कोशन्स पूछे जाते हैं, तो इनको बहुत ध्यान से पढ़ना है, और इन पर कोशन्स भी काफी अच्छे से हम कराएंगे आपको, तो पहला हम देख रहे हैं माता का अंचल जिसे लिखा है शिफ पूजन सहाय जी ने, तो ये शिफ पूजन सहाय के बश्पन की ही कहानी है, किस तरीके से वो पूरा दिन जिनका अपने पिता के साथ बीटता था, पूरा खेलना, कूदना, खाना, पीना, नहाना, धोना, पूजा, पा है साना साना हाँ जोड़ी, ये है मधुर कांकरिया द्वारा लिखित, मधुर कांकरिया का ये एक यात्रा बृत्तांत है, जहां वो सिक्किम की यात्रा कर रही है, सिक्किम की राजधानी गैंटोक से उन्होंने अपनी इस यात्रा को आरंभ किया, और किस तरीके से वो वहा पर काम करने वाले लोगों के उपर और वहां पर रहने वाले लोगों के वहां पर तैनाज सैनिकों के बारे में बहुत कुछ इन्होंने इस पार्ट में हमें बताया है ये हम देखेंगे इस अध्याय में फिर उसके बाद आते हैं चेप्टर नमबर 3 मैं क्यों लिखता हूं अ मैं क्यूं लिख रहा हूं तो इस पार्ट को पढ़के हम जानेंगे कि आगयोजी को इस कोशन का आंसर मिला कि आखिर वो क्यूं लिख रहे हैं बहुत इंटरस्टिंग चैप्टर है जहां पर हम जो पहला हम अपना परमाणू विश्वोट हम लोग का हुआ था हिरोशिमा और नागसाकी पर उसके बारे में भी काफी कुछ पढ़ेंगे ठीक है तो ये हमारी दूसरी बुक भी यहां पर खतम हुई अब ये मतलब नहीं कि दो बुक है तो बस इतना ही पढ़ना है इसके इलावा हमारे पास में हैं व्याकरण और लेखन ठीक है तो चलिए देखते हैं स पहला है हमारा रचना के आधार पर वाक्य के भेद तो रचना के अभी तक आपने क्लास 9 में पढ़ा था अर्थ की द्रश्टी से वाक्य के भेद जो आपके 8 भेद थे हमने वो पढ़े थे अब हम जो 10 है उसमें हम वाक्य का दूसरा पार्ट पढ़ने वाले हैं रचना के आधार पर वाके के भेद, जिसमें तीन भेद होते हैं, सरलवाक, सयुक्तवाक और मिश्टवाक, इनको हम पढ़ेंगे और इसकी हम पूरी प्रक्टिस आपको कराएंगे ताकि आपको सब कुछ टोटली क्लियर हो जाए, फिर उके बार नेक्स्ट हम आ जाते हैं, हमारा नेक् नहीं फीलिंग्स के बारे में बताते हैं, हमेशा इन तीन मुद्धों पर ही हमारे बोलने का विशए रहता है, ठीक है, तो इन ही तीनों को हम जानेंगे कि ये क्या होते हैं, ठीक है, वाच्च के जरिये, जिसमें हम देखेंगे कर्तवाच, कर्मवाच और भाववाच्च Next आजाते हैं पद परिचे, जैसे कि हम सभी की अपना एक परिचे हैं, ठीके, मेरा राम रुपाली वर्वा है, मैं आपकी हिंदी एजूकेटर हूं, मैं यहां रहती हूं, जो कुछ भी है मेरा अपना एक परिचे हैं, उसी तरी से आपका एक परिचे हैं, तो हम जब वाक्य बनाते हैं किसी भी तरीके का हम वाक्य बनाते हैं उसमें हम जितने भी पद इस्तिमाल करते हैं उनका भी अपना एक परिचे होता है उनका भी अपना एक इंट्रोडेक्शन होता है कि आखिर वो क्या है तो उनहीं का परिचे हम सीखेंगे इसमें तो ध्यान रखिए कि आपने क्लास फर्स्ट से लेकर नाइन्थ थक जितनी भी व्याकरण पढ़ी है वो सारी व्याकरण आपके सिर्फ इस एक टॉपिक में इस्तिमाल हो जाएगी तो ज्यान रखें इस टॉपिक को पढ़ने से पहले आपको बहुत अच्छे से पूरा व्याकरण रिवाइस कर लेना है च सब ज्यादा खुश नहीं हो ना कि मैं सिर्फ चार याद रखनी है जो चार आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ लिए हैं वो भी आपसे इन टेंथ में पूछे जाएंगे तो उनको भूलना नहीं याद रखना यानि कि शब्दा अलंकार के जो दो और भेद हैं यमक अलंका अतिशोक्ति और मानविय करण यहाँ पर हैं तो इस तरीके से आपके जितने नाइन्थ में आपने भेद पढ़े हैं वो तो आपको याद रखने ही रखने हैं बाकी बचे हुए चार भेद मैं आपको यहाँ पर पढ़ा दूँगी अब हम आ जाते हैं लेखन कार्रे पे ल अनुचेद लेखन से आप सभी अच्छी तरीके से परिचत हैं आपने की अपना एक प्रारूप होता है लिखने का वो सारा तरीका मैं समझाने वाले हूं तो यहाँ पर सबसे पहले है अनुचेद लेखन उसके बाद है पत्र लेखन जिसमें आपके पास ऑप चारिक और अ informal letter दोनों ही आने वाले हैं इन दोनों का format अलग-अलग रहता है उन दोनों formats को हम समझेंगे फिर उसके बाद आता है स्ववरत्य लेखन अब ये क्या होता है बायो डेटा आप अपना बायो डेटा किस तरीके से रेडी करेंगे इनका क्या format है बायो डेटा के साथ हमको आवेदन पत्र भी लिखना होता है उसका भी format इसमें मैं आपको बताऊंगे यानि कि आवेदन पत्र और स्ववरत्य यानि कि बायो डेटा ये दोनों ही किस तरीके से तयार किये जाते हैं इनका अपना एक format है अपना एक तरीका है लिखने का वो सारी चीजे इसमें clear करी जाएंगे फिर है आपचारिक email लेखन आज के समय में हर जगा हमें email भेजना पड़ता है तो जिस तरीके से पत्र दो तरीके से होते हैं आपचारिक अनापचारिक उसी तरीके से इमेल भी आपचारिक और अनापचारिक होता है अनापचारिक लेखन का इमेल लेखन का हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं क्योंकि परिवार वालों को हम कोई मेल तो भेजेंगे नहीं ra ment kaipasi ready क्या जाते हैं इनको देखने वाले हैं संदेश लेखन किसी को अगर हमें संदेश देना है किसी तरीके का तो वो हम किस तरीके से लिखेंगे ध्यान रखे हर एक चीज अपना अलग-अलग तरीका है लिखनी का तो यह हमारे लेखन कारे से समन्धित यह सारे टॉपिक आएंगे इन सभी को हम समझेंगे लेखन के अंदर तो इतना सारा से लेबस है हमारा हिंदी का जिसे हम समझेंगे सब कुछ हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं और रिडी करने ठीक है तो कमरकस के त्यार हो जाएए अब हम जो अगली बार आप से मिलने वाले हैं वहाँ पर हम शुरू करेंगे अब भी पहली पुस्तक शुतज भाग दो के पहले अध्याय के डिटेल एक्स्प्लिनेशन के साथ में अच्छे से पढ़िए अच्छे से समझाओंगी मैं आ याद रखिए एक बार जो चीज़ पढ़ोगे वह आपको हमेशा याद रहें तो चलिए यहां पर यह वीडियो आइंड करती हूं मिलूंगी आपके नए वीडियो नए चैप्टर नए बुक के साथ पर थैंक्यू फॉर वाचिंग बाबाई